हेलो गाइस, कैसा आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वन प्लस की अपडेट पॉलिसी के बारे में। अब यहाँ पर मेनली हम लोग फोकस करेंगे वन प्लस नोर्ड सीरीज के बारे में। वन प्लस के जो नोर्ड के जितने भी जो यहाँ पर डिवाइस है उनके अंदर आप लोगों को कितने तो एंड्रॉइड के अपडेट मिलेंगे, कितने ऑक्सीजन ओएस के अपडेट मिलेंगे और कितने आप लोगों को एंड्रॉइड के सिक्योरिटी पैच लेवल के जो अपडेट है ना वो देखने को मिलेंगे। सो वीडियो को एंड तक देखना और मान लो अगर आप लोग वन प्लस का कोई और डिवाइस है ना वो यहाँ पर यूज करते हो तो आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे हमने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना दी है, तो इस वीडियो को वॉच कर लेना अगर आप लोग वन प्लस का जो नंबर सीरीज है उसको अगर आप लोग यहाँ पर यूज करते हो। और गाइस वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है सो यार वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको आगे भी इसी तरीके की वीडियो है वो यहाँ पर मिलती रहेगी। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं वन प्लस की नोर्ड सीरीज की अपडेट पॉलिसी के बारे में। सो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे OnePlus Nord series software maintenance schedule, so update policy है और इसके अंदर सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं वन प्लस के 11 डिवाइस के बारे में, क्योंकि ये वन प्लस का इकलौता ऐसा डिवाइस है जिसके अंदर आप लोगों को 4 ओएस अपडेट है ना वो यहाँ पर मिलेंगे। मतलब कि ये जो डिवाइस है वो एंड्रॉइड 12 पे आप लोगों को प्री इंस्टॉल है ना वो यहाँ पर देखने को मिलता है। सो एंड्रॉइड 13, 14, 15, 16, सो 4 ओएस अपडेट है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। वैसे मेरे ख्याल से ये जो डिवाइस है ना वो आपको एंड्रॉइड 13 अपडेट के साथ में प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है। तो ये इकलौता ऐसा वन प्लस का डिवाइस है जो कि सैमसंग के जितने भी जो यहाँ पर फ्लैगशिप डिवाइस है उनकी अपडेट पॉलिसी है उसको यहाँ पर मैच करता है। उसके बाद में बात करें वन प्लस इलेवन आर डिवाइस के बारे में, सो इसके अंदर आप लोगों को मिलेंगे 4 इयर्स के सिक्योरिटी पैच लेवल के अपडेट, तो ये काफी यहाँ पर एक अच्छी बात है। बाकी मैं आप लोगों से बात करूं OnePlus 10 series, OnePlus 9 series और वन प्लस 8 सीरीज के बारे में। सो 8 सीरीज की तो अपडेट पॉलिसी है वो ऑलरेडी एंड हो चुकी है। 9 सीरीज और 10 सीरीज है ना इसके अंदर आप लोगों को यहाँ पर अपडेट है वो 3 ओएस अपडेट है वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो इनके अंदर आई थिंक आपको 2 तो यहाँ पर ऑलरेडी देखने को मिल चुके हैं। उसके बाद में मैं आप लोगों से बात करूं वन प्लस नोर्ड सीई के बारे में, और इसके अंदर भी आप लोगों को 2 ओएस अपडेट है ना वो देखने को मिलते हैं और नीचे आप लोगों को कंप्लीट लिस्ट है वो देखने को मिलती है। सो ये जितने भी जो डिवाइस है ना इस डिवाइस को छोड़ के सभी ये डिवाइस है इनके अंदर आपको 2 ओएस अपडेट है ना वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सो नोर्ड 2T डिवाइस के अंदर आपको मिल चुके हैं Nord CE, Nord CE 2 और नोर्ड CE 2 लाइट और OnePlus Nord 3, Nord CE 3, तो ये तो अभी यहाँ पर रिलीज नहीं हुए हैं। बाकी ये जितने भी जो डिवाइस है उनके अंदर आपको 2 ओएस अपडेट है वही देखने को मिलेंगे। OnePlus Nord CE 3 Lite इसके अंदर आप लोगों को 3 के थ्री एंड्रॉइड के अपडेट ना वो देखने को मिलेंगे। सो यही एक वन प्लस की अपडेट पॉलिसी है। बाकी आप लोग हमारी इस कंप्लीट वीडियो को वॉच कर लेना, इसके अंदर मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया है कौन से डिवाइस के अंदर आपको कितने अपडेट है वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। वीडियो अगर आप लोगों को ये अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और यहाँ पर जो वन प्लस का टेलीग्राम चैनल है उसको आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर आपको और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो यहाँ पर मिलती रहती है। मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।